इशा सिंग के डिपेंडबल गेमिंग पर सारा अर्फिन खान ने किया तीखा कॉमेंट सारा की बाते सुनकर फूट फूट कर रोई इशा सिंग इशा को दिलासा देने आए सबसे अच्छे दोस्त अविनाश मिश्रा रियाल्टी शो बिग बॉस 18 में चीज़े काफी ज़ादा इंटेंस होती जा रहे हैं हाथ अपाई तो काफी सारे सीज़े देखने को मिल रहे हैं प्रोमो और एपिसोड के दौरान लेकिन यहाँ पर कंटेस्टन्स एक दूसरे पर कॉमेंट करने से भी पीछे नहीं हट रहे हैं सारा अर्फिन खान काफी जादा हाइलाइट कंटेस्टन बनकर नजरा रही हैं इस पिछले कुछ तिनों में सारा अर्पिन खान ने ईशा सिंग की गेमिंग स्ट्राटेजी पर काफी जादा गंदा कॉमेंट किया है उन्होंने ईशा सिंग को बताया है गुलाम अविनाश की और कहा है तुम हर वक्त दिन भर सिर्फ अविनाश के आगे पीछे घूमती रहती हो तुमारा खुद का कोई इंडिविज्वल गेम या पसनालती नहीं है सारा अर्पिन खान की बाते सुनने के बाद कमरे में जाकर अकेले फूट पूट कर रोने लगती है ईशा सिंग उनका कहना है कि उनको आज तब किसी ने इतना नास्टी कॉमेंट नहीं किया है अविनाश मिश्रा अपनी अच्छी दोस इशा सिंग को चुप करा कर उन्हें दिलासा देनी की कोशिश करते हैं साथ इसाथ उन्हें मोटिवेट भी करते हैं लेकिन इशा सिंग के आशू अब भी रुखने का नाम नहीं ले रहे इशा काफी ज़्यादा हर्ट है इन बातों से अब इसका आगे क्या अंजाम होगा देखना दिल्चास पोने वाला है फिल्हाल सारा अर्फिन खान की बातों से क्या आप सहमत है या नहीं हमें कॉमेंट सेक्षिन के जरिये जरूर बताएं और हमारे चानल को शरूर सब्सक्राइब करें